बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज लेकर आई हूँ चिकन मलाई की बहुत ही सॉफ्ट और बहुत मज़ेदार सी रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी स्टेप्स और चंद इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं रेडी करने वाली हूँ। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट से ये चिकन मलाई की बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी। मैं ले रही हूँ 300 ग्राम चिकन बोनलेस और इस तरह से छोटी बड़ी मिक्स क्यूब्स में इसको कट किया हुआ है। कोई ख़ास शेप मैंने नहीं यूज़ की है। अब इसको करेंगे मैरिनेट। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट नहीं है, थोड़ा सा मोटा मोटा कुटा हुआ और ये फ्रेश मैं यूज़ कर रही हूँ। साथ में मैं इसमें शामिल कर रही हूँ हरी मिर्चें और इनको मैंने मोटा मोटा कूट लिया था। आप इनको कूट कर यूज़ कर लीजिए। तकरीबन वन टेबल स्पून जितनी हरी मिर्चें ले ली थी और साथ में मैंने डाला है two tablespoon lemon juice, one teaspoon शामिल किया है नमक। साथ में मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, वन टेबल स्पून सफ़ेद मिर्चों का पाउडर। जितनी ज़्यादा तीखी होगी Malai boti उतनी ही मज़ेदार लगेगी। तो अब मैंने इसमें शामिल किया है दही और ये मैंने फ्रेश दही लिया है और गाढ़ा दही है बहुत ज़्यादा। थ्री टेबल स्पून दही यूज़ कर रही हूँ और थ्री टेबल स्पून ही इसमें जाएगा फ्रेश क्रीम का। बस इन तमाम चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स और चिकन को इन तमाम चीज़ों के साथ हमने करना है मैरिनेट तकरीबन तीन से चार घंटे, या फिर अगर आप ओवरनाइट करते हैं तो ये बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनकर रेडी होंगी। तो जैसे आपको इजी लगे आप इसको तीन से चार घंटे या ओवरनाइट मैरिनेट कीजिए और उसके बाद हम इसको करेंगे कुक। चिकन को मैंने ओवरनाइट मैरिनेट किया था और अब मैं इसको लगाऊंगी स्टिक्स में। इस तरह से मैंने सीख स्टिक ली है और तीन से चार बोटी जो है मैंने सीखों में लगा देनी है इस तरह से। और ये बहुत ही सॉफ्ट और जो है परफेक्टली मैरिनेट हो चुकी है। बस इसको हम करेंगे ग्रिल, या अगर आपके पास ग्रिल पैन नहीं है तो आप सिंपल तवा या किसी भी पैन में भी इसको कुक कर सकते हैं। इस तरह से तमाम बोटियां मैंने लगाकर रेडी करनी है और उसके बाद हम इसको करेंगे कुक। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके लिए इसी तरह मज़ेदार सी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। चलिए इसको बना लेते हैं फटाफट से। एक ग्रिल पैन लिया है, उसमें डाला है तकरीबन one and two tablespoon oil और ब्रश से इसको अच्छी तरह हम कर लेंगे ग्रीस। और फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, हाई हीट पे नहीं इसको कुक करना है। बहुत ही लो हीट पे ये कुक होगी, तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे और ये बहुत ही मज़ेदार और जूसी बनकर रेडी होंगी। ग्रिल पैन गर्म हो चुका है, उसमें मैंने तकरीबन तीन से चार स्टिक रख देनी है इस तरह से और फ्लेम को कर देना है बिल्कुल लो। ऊपर से लीड को कर देंगे कवर जब तक एक साइड से ये कुक हो और एक साइड से हमें तकरीबन टेन मिनट तक कुक करना है इसको।
टेन मिनट हो चुके हैं, साइड को कर लेते हैं टर्न और देखते हैं कैसा कलर आया है इसके ऊपर। ये देखिए बहुत ही लाइट और बहुत ज़बरदस्त सा कलर आ रहा है, सेम जिस तरह हम रेस्टोरेंट में यूज़ करते हैं और ये बनकर भी बहुत ही मज़े की रेडी होंगी। अगेन इसकी लीड को हम कर देते हैं कवर। इसी तरह हमने तीनों चारों साइड से इसको कुक करना है और साइड को थोड़ी थोड़ी देर में कवर करते रहना है। एक साइड से हमने टेन मिनट्स कुक किया था, बाकी की तीन साइड्स को हमने पाँच पाँच मिनट पकाना है और साइड्स को करते जाना है टर्न। थोड़ा थोड़ा मैं इस पर ऑयल जो है वो ब्रश कर रही हूँ ताकि ये नीचे से जले ना और बहुत ही सॉफ्ट सी बनकर रेडी हों। अब इनकी साइड को इस तरह से भी हम टर्न कर देंगे और इसको भी हमने पका लेना है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, किसी भी दावत में आप पहले से इसको मैरिनेट करके रख दीजिए और झटपट से इनको बनाकर एंजॉय कीजिए। लास्ट में इसमें स्मोक लगा दें और ये Malai boti बिल्कुल रेडी है। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, अच्छी लगे ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, दुआओं में रखिएगा याद। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़। सेम रेस्टोरेंट जैसी और देगी स्टाइल की ये मज़ेदार सी बिरयानी की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं ये मज़ेदार सी बिरयानी की रेसिपी को। सबसे पहले एक मैं ब्लेंडर में डाल रही हूँ एक कप दही, फ्रेश दही यूज़ किया है मैंने, ज़्यादा खट्टा नहीं लीजिएगा। अब मैंने इसमें शामिल की हैं तकरीबन सात से आठ हरी मिर्चें, तीखी वाली हरी मिर्च हैं ये। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून साबुत ज़ीरा और वन टेबल स्पून साबुत धनिया। बस इन चारों चीज़ों को हमने अच्छे से कर लेना है ब्लेंड, ताकि दही के साथ ज़ीरा और साबुत धनिया थोड़ा सा पिस जाए। बस ज़्यादा इसको फाइन नहीं करना है, नॉर्मल ही रखना है। इसको रख देते हैं साइड पे, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। मैंने लिया है 700 ग्राम चिकन, इसको अच्छे से वॉश कर लिया था। अब इसको करेंगे मैरिनेट। सबसे पहले मैंने डाला है वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्चें डाली हैं वन टेबल स्पून, हल्दी पाउडर डाल रही हूँ वन थर्ड टी स्पून। अब इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, साथ में डाल रही हूँ लाल मिर्चों का पाउडर वन टीस्पून। थोड़ी तीखी और स्पाइसी हम बिरयानी बना रहे हैं तो उसके लिए थोड़ी स्पाइसेस हमने ज़्यादा शामिल की हैं। गरम मसाला पाउडर डाला था हाफ टी स्पून, साथ में डाला है फूड कलर थोड़ा सा, और टू टेबल स्पून मैं शामिल कर रही हूँ इसमें बिरयानी मसाला। आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम डाल देंगे मिक्स किया हुआ दही और बस इन तमाम चीज़ों को हमने अच्छे से कर लेना है मिक्स और इसको चिकन के साथ करना है मैरिनेट अच्छे से तकरीबन दो से तीन घंटे, जब तक तमाम मसालों का टेस्ट जो है वो चिकन में अच्छी तरह एब्जॉर्ब हो जाए। रेस्टोरेंट्स में जो है इसी तरह होता है कि पहले से मैरिनेट करके रख देते हैं, उसके बाद सिर्फ झटपट से उसकी तह लगानी होती है और बिरयानी को फटाफट से रेडी करना होता है। तो इस मेथड को आपने ज़रूर ट्राई करना है। अब चलते हैं मसाला रेडी करने की तरफ। एक पैन में मैं डाल रही हूँ एक कप कुकिंग ऑयल। इसमें मैं शामिल करूँगी प्याज़ें तीन अदद, मैंने इस तरह से कट कर ली थी और इसको लाइट गोल्डन होने तक करेंगे फ्राई।
प्याज़ों को थोड़ा सा सौते कर लिया है। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ चंद साबुत मसाले। साबुत ज़ीरा लिया है वन टीस्पून, तीन अदद ले रही हूँ मैं बिरयानी के फूल, लौंग ली है छः से सात अदद और दालचीनी स्टिक दो से तीन अदद और बड़ी इलायची दो अदद। इन तमाम चीज़ों को प्याज़ों के साथ ही फ्राई कर लेंगे। प्याज़ें थोड़ी लाइट गोल्डन हो जाएंगी और मसाला भी थोड़ा सा रोस्ट हो जाएगा प्याज़ों के साथ ही। ये देखिए इस तरह से। अब मैंने इसमें शामिल किया है लहसुन और अदरक का पेस्ट टू टेबल स्पून और इसको भी हम प्याज़ों के साथ ही थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है गरम मसालों की। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ टमाटर चॉप किए हुए तकरीबन तीन अदद। इनको भी हमने प्याज़ों के साथ ही अच्छे से फ्राई करना है और इसका एक मसाला रेडी करना है मज़ेदार सा। और ये कराची की बहुत ही फेमस बिरयानी की रेसिपी है। आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे अपना फीडबैक भी देना है। ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें शामिल करूँगी मैरिनेट किया हुआ चिकन। चिकन को मैरिनेट हुए तकरीबन दो से तीन घंटे हो चुके थे, मैंने शामिल कर दिया है इस मसाले में और इसके साथ ही हमने इसको भून लेना है। चिकन वाले बाउल में थोड़ा सा पानी डाल के वो भी इसमें शामिल कर दिया है और अब हमने इसको मिक्स करने के बाद लीड को करना है कवर और इसको हमने पकने के लिए छोड़ देना है तकरीबन 10 से 15 मिनट। ऑलरेडी चिकन मैरिनेट होकर हाफ टेंडेड हो चुका है, बस ज़्यादा इसको गलाना नहीं है, थोड़ा खड़ा खड़ा चिकन रहना चाहिए। इसको मैं कर दूंगी कवर और चिकन को हमने गलने के लिए छोड़ देना है। चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। मैंने एक पैन में रखा था पानी, उसमें डाला था नमक और कुछ साबुत गरम मसाले और इसको उबाल आने तक पका लिया है। अब मैंने इसमें डाल दिया है भीगे हुए चावलों को। मैंने चावल लिए थे सेला राइस और ये तकरीबन तीन कप चावल थे। इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो कर रखा है और दस मिनट तक इसको एक कनी रहने तक हमने उबाल लेना है अच्छे से, जब तक ये सॉफ्ट हो जाए। और ये देखिए 10 मिनट बाद चावल बहुत अच्छे से फूल चुका है और गल भी बहुत अच्छे से गया है। बस हमने क्या करना है, अब इस टाइम जो इसका एक्स्ट्रा पानी बचा हुआ है वो निकाल लेंगे और चावलों को रख देंगे साइड पे, ये बिल्कुल रेडी हैं। और ये देखिए दस तकरीबन 10 से 12 मिनट लगे हैं, चिकन भी बहुत अच्छे से भुन चुका है और मसाला बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब हमने तह लगानी है चावलों की। दोनों चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी हैं। एक पैन लिया है मैंने और उसमें सबसे पहले मैंने डाला है चिकन नीचे, इसको थोड़ा सा फैला देंगे। उसके बाद इसके ऊपर नेक्स्ट हमें तह लगानी है चावलों की, उबले हुए जो चावल हमने रखे थे साइड पे, नेक्स्ट है हम उसकी लगा देंगे। इस तरीके से हाफ में डाल रही हूँ, हाफ नेक्स्ट जो लेयर लगाऊंगी उसमें डालूंगी। इसको हम फैलाएंगे थोड़ा सा चिकन के ऊपर इस तरीके से अच्छे से। और इस टाइम पे आपने क्या करना है, चूल्हे के नीचे रखना है कोई तवा और फ्लेम को बिल्कुल लो हीट पे रखना है। अब मैंने ऊपर से डाला है इसमें हरे धनिए के पत्ते, पुदीने के पत्ते, चंद लेमन स्लाइसेस। और उसके बाद अब मैं अगेन से इस पर लेयर लगाऊंगी सेकंड चिकन की। जो बचा हुआ चिकन है वो मैंने तमाम इसमें डाल दिया है। इसको फैला देंगे अच्छे से इस तरीके से।
अब मैं अगेन से इस पर सेकंड लेयर लगा रही हूँ चावलों की। तमाम चावल मैंने इसमें डाल दिए हैं, इसको फैला दिया है अच्छे से। दोबारा से इस पर हरा धनिया, लीमू और हरी मिर्चें कटी हुई, पुदीना, उनके पत्ते डाल देंगे इस तरह से। और एक मेन चीज़ मैं इसमें डाल रही हूँ केवड़ा वाटर, तकरीबन थ्री टेबल स्पून है। इससे बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आती है बिरयानी में, ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर, जर्दे का रंग, इसको मैंने पानी में हल किया था और ये भी डाल दिया है। अब बस लीड को कर देंगे कवर, और आप चाहें तो लीड को इस तरह से कवर कर दीजिए या कोई अखबार या फिर कोई दस्तरखान, उससे आप दम पे लगा दीजिए चावलों को तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए। और ये देखिए 20 मिनट से 25 मिनट हुए थे और ये चावल बहुत ही ज़बरदस्त रेडी हुए हैं और बहुत ही औसम खुशबू आ रही है, बहुत मज़ेदार से, बिल्कुल यूनिक स्टाइल से। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और फीडबैक भी लाजमी दीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़। कि आपने शादियों में काफ़ी बार एंजॉय किया होगा, बहुत ही जूसी और बहुत ही मज़ेदार मलाई चिकन रोस्ट की रेसिपी, जिसको कि हम बहुत ही आसानी से रेडी करने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप वीडियो में आपको बताऊंगी, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। दो अदद मैंने चिकन के थाई पीसेस लिए हैं, इनको अच्छे से वॉश कर लिया था। अब इसमें हम अच्छी तरह कट लगा लेंगे ताकि मसाला जो है चिकन के अंदर अच्छी तरह एब्जॉर्ब हो और इसका टेस्ट जो है पूरे चिकन में हमें महसूस हो। तो इस तरह से मैंने दोनों साइड्स पे कट लगा लिए हैं, अच्छे से डीप कट लगाइएगा क्योंकि थाई पीसेस जो है वो थोड़ा सा मोटा होता है तो उसमें अंदर तक के लिए डीप कट लगाना है। अब हम इसका एक मसाला रेडी करेंगे। सबसे पहले मैंने लिया है टू टेबल स्पून फ्रेश लहसुन और अदरक का पेस्ट, ज़्यादा फाइन नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा मोटा रखा है। साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें टू टेबल स्पून हरी मिर्चों का पेस्ट, ज़ीरा पाउडर लिया है भुना हुआ वन टीस्पून, और ये मेरे पास है ब्रोस्ट मसाला, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, मैंने नेशनल का लिया है टू टेबल स्पून ब्रोस्ट मसाला। साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें भुना हुआ दरदरा सा कुटा हुआ धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ वन थर्ड टी स्पून, थोड़ा सा खुशबू के लिए शामिल किया है। साथ में इसमें डाल रही हूँ वाइट मिर्चों का पाउडर वन टीस्पून, थोड़ा सा स्पाइसी है, बहुत ही मज़े का लगेगा। साथ में नमक डाल रही हूँ हाफ टी स्पून, क्योंकि रोस्ट मसाले में ऑलरेडी नमक शामिल है। अब इसमें मैं शामिल कर रही हूँ फोर टेबल स्पून फ्रेश क्रीम के, और इससे जो है हमारा जो चिकन जो है बहुत ही क्रीमी और बहुत मज़े का बनकर रेडी होगा। दही वगैरह इसमें कुछ भी नहीं जाएगी, सिर्फ क्रीम में ही ये रेडी होगा। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें जो है चिकन के लेग पीसेस को कर लेंगे कोट अच्छे से। चिकन को आपने अच्छी तरह इसमें डिप करना है, मसाले को हाथों की मदद से कट्स के अंदर तक लगाना है ताकि तमाम मसाला जो है वो कट्स के अंदर तक जाए और उसका टेस्ट जो है चिकन में एब्जॉर्ब हो, जिससे कि इसका चिकन का टेस्ट जो है बहुत ही डिलीशियस लगने वाला है। ये देखिए इस तरह से मैंने कंप्लीट चिकन को दोनों साइड से बहुत अच्छे से कट के साथ डिप कर लिया है इसमें। इसी तरह हमने दूसरे पीसेस पे भी तमाम मसाले को लगा लेना है।
इस रेसिपी को आप अपनी दावतों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा या किसी फैमिली फ़ंक्शन में आपने ज़रूर बनाना है। ये बहुत ही मज़े का बनकर रेडी होता है। जैसा आप बाहर का मलाई टिक्का खा रहे हों या इस टाइप का रेस्टोरेंट की कोई रेसिपी। ये देखिए दोनों पीसेस को हमने कर लिया है रेडी। इसको हम रखेंगे ओवरनाइट या फिर तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए। अगर आप ओवरनाइट रखेंगे तो उससे ये बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनकर रेडी होगा। चिकन को हमने कर लिया है मैरिनेट और अब मैंने एक पैन में डाला है थ्री टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और उसमें इन दोनों पीसेस को हमने रख देना है। फ्लेम को करना है बिल्कुल लो, क्योंकि इस चिकन में हमने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। जो चिकन का अपना पानी है वो ही निकलेगा और ये उसी में ही कुक होगा। तो बचा हुआ मसाला जो है वो हमने चिकन के ऊपर लगा दिया है। लीड को कर देंगे कवर और इसको तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए हमने बिल्कुल लो हीट पे पकाना है। जो चिकन का पानी होगा उसी में ये कुक होगा और उसी से इसका टेस्ट डबल होगा। तो लीड को कर दिया है कवर, थोड़ी देर बाद चेक करेंगे। ये देखिए तकरीबन 15 मिनट्स हुए थे इसको पकते हुए और ये इसका जो पानी है चिकन का वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हुआ है और अब इसकी साइड को हम कर देंगे टर्न। एक साइड से बहुत अच्छे से ये कुक हो चुका है और दूसरी साइड से भी इसको पकने देंगे। लास्ट में थोड़ा थोड़ा स्पून चलाते रहिएगा, ये तमाम मसाला जो है वो चिकन के ऊपर ही लिपट जाएगा। ये देखिए तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं और चिकन हमारा बहुत ही परफेक्टली, बहुत ही मज़े का बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तमाम मसाला जो है वो चिकन पे लिपट चुका है। जिस तरह का जूसी हमें चाहिए था मसाले वाला, बहुत ही ज़बरदस्त आपको कलर भी नज़र आ रहा होगा। रेसिपी हमारी बिल्कुल रेडी है। बस लास्ट में इसमें लगा देंगे थोड़ा सा स्मोक। तो स्मोक के लिए मैंने एक प्याज का छिलका रखा है सेंटर में, कोयलों को गर्म करके उस पर रख दिया है और थोड़ा सा ऑयल हम इसके ऊपर डाल देंगे, इससे स्मोक बन जाएगा। और लीड को कवर करके तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए रखेंगे जब तक इसमें अच्छे से धुआं आ जाएगा और तमाम धुएं की जो स्मेल है वो चिकन में आ जाएगी। तो बस अब इसको कर देते हैं कवर। उसके बाद इसको करेंगे हम सर्व और मज़ेदार सी हमारी चिकन के थाई पीसेस की रेसिपी बहुत ही यमी सी बिल्कुल रेडी है। ये देखिए बहुत ही मज़े की, बहुत ही जूसी। जब आप ट्राई करेंगे इस रेसिपी को तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे फ़ीडबैक अपना लाजमी दीजिएगा।
कीजिए। रेसिपी अच्छी लगती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए झटपट से बना लेते हैं ये मज़ेदार सी चिकन की रेसिपी को।
तो सबसे पहले एक पैन में मैं शामिल कर रही हूँ एक कप कुकिंग ऑयल। मैं एक किलो राइस बना रही हूँ तो उस हिसाब से हमने इसमें ऑयल ऐड करना है। आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ दो अदद लार्ज साइज़ की प्याज़ें जिसको मैंने रफली सा कट किया हुआ है और इनको भी हमने लाइट फ्राई करना है, अभी बिल्कुल डार्क इसको नहीं करेंगे। वीडियो को आपने स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, जिस तरह मैं बना रही हूँ उसी तरह ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की बनकर रेडी होगी। ये देखिए प्याज़ों का कलर लाइट हो चुका है। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ साबुत गरम मसाले। साबुत मैंने काली मिर्चें ली हैं तकरीबन दस अदद और तीन से चार लौंग ली है, एक जावित्री का टुकड़ा लिया है वो भी शामिल कर दिया है इसमें।
तमाम गरम मसालों को हमने प्याज़ों के साथ ही थोड़ा सा फ्राई करना है ताकि इनकी खुशबू जो है वो प्याज़ों के साथ ही ऐड हो जाए। मैंने इसमें डाला है एक जायफल का सीड जो है थोड़ा सा और साथ में डाली है मैंने इसमें लौंग और बड़ी इलायची डाली है दो अदद, टू टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया है फ्रेश। इन तमाम चीज़ों को हमने प्याज़ों के साथ ही अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। इससे बहुत ही मज़े की खुशबू भी आती है और टेस्ट भी बहुत ही डिफरेंट आएगा आपके राइस में। अब मैंने इसमें शामिल कर दिया है एक किलो चिकन और चिकन को हमने प्याज़ों के साथ ही अच्छे से मिक्स करना है और इसको फ्राई करते जाना है जब तक ये हाफ़ कुक हो जाए। तकरीबन पाँच मिनट तक हमने इसको फ्राई करते जाना है। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। ये देखिए चिकन का कलर बहुत अच्छे से चेंज हो चुका है और काफ़ी हद तक ये कुक भी हो चुका है। अब मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं तीन अदद मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। साथ में मैं इसमें शामिल करूँगी मसाले। वन टेबल स्पून शामिल कर रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्चें। नमक शामिल किया है वन टेबल स्पून। साथ में मैंने साबुत धनिया लिया है वन टेबल स्पून। हल्दी पाउडर शामिल कर रही हूँ जिससे कि राइस में कलर बहुत ही प्यारा सा आ जाएगा, जिस तरह का हमें चाहिए। हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर शामिल किया है। लाल मिर्चों का पाउडर लिया है वन टीस्पून भरकर और ये है ज़ीरा पाउडर, ये भी वन टीस्पून इसमें शामिल कर रही हूँ। ऑप्शनल है, अगर आप साबुत ज़ीरा शामिल करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने भुना हुआ और पिसा हुआ इसमें ज़ीरा शामिल किया है। ये देखिए तमाम चीज़ें मिक्स करने के बाद मैंने चिकन के साथ अच्छे से भून लिया था। टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और ये मसाला बहुत ही ज़बरदस्त बनकर रेडी हो चुका है। साथ में मैंने इसमें छः से सात गोल मिर्चें और ये मैंने इमली को भिगो कर रखा था, एक कप इमली थी, इसको मैंने भिगो कर रख दिया था, ये भी इसमें शामिल कर दिया। आप चाहें तो आलू बुखारा भी इसमें शामिल कर सकते हैं और इसको भी हमने चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने इसमें डाला है एक कप दही और इसको भी साथ साथ इसके भून लेंगे थोड़ा सा, जब तक मसाला बहुत अच्छे से रेडी हो जाए, लाइक अ कोरमा स्टाइल का, ठीक है। उसके बाद इसमें हम पानी शामिल करने के बाद जो है चावल डालेंगे। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा जो है कोरमा इसका रेडी हो चुका है चावलों का। अब मैंने इसमें शामिल किया है तकरीबन साढ़े छः गिलास पानी, मेरे पास चार गिलास चावल हैं, तो इसको हमने उबाल आने तक पका लेना है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा मैंने चावल भिगोकर और वॉश कर कर रखे हुए वो इसमें शामिल कर देंगे। पानी में उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। भीगे हुए चावल जो हैं मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं और अब इस टाइम पे फ्लेम को हम कर देंगे हाई और उस वक्त तक इसको पकाना है जब तक ये पानी जो है रिड्यूस ना हो जाए। उसके बाद इसको हम रखेंगे दम पर। ये देखिए, और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया और स्लाइसिस में हाफ कट की हुई हरी मिर्चें और साथ साथ हमने चावलों को पकाते जाना है जब तक तमाम पानी इसका खुश्क हो जाएगा। ये देखिए पानी तकरीबन खुश्क हो चुका है। अब इस टाइम पे लीड को कवर कर देंगे और 20 मिनट्स के लिए इनको दम पे रखेंगे। ये देखिए आफ्टर 20 मिनट्स बहुत ही खिला खिला परफेक्ट चावल रेडी हो चुका है। इसका कलर भी आप देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सा और खाने में तो ये बहुत ही मज़े के बनकर रेडी हुए हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा, दुआओं में रखिएगा याद, ताकि इसी तरह आपके लिए मज़ेदार रेसिपीज़ लेकर आती रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।